हाँ जी बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? सो, बच्चों देखिए, बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रही थी हमारे पास कि USA में आप Registered Pharmacist कैसे बन सकते हैं, तो मैम उस पर एक वीडियो बनाएँ। तो ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है हमारी। तो इसमें हम बच्चों आपको सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे किस तरह से आप USA में अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं एज अ PHARMACIST। तो बेसिक टोटल अगर स्टेप्स की बात करें तो टोटल चार स्टेप्स होते हैं और फोर्थ स्टेप जब आपका कंप्लीट हो जाता है उसके बाद, जैसे कि आप इंडिया में जब आप अपना कोर्स कंप्लीट करते हैं, अपना डिप्लोमा या अपनी डिग्री कंप्लीट करते हैं, तो उसके बाद आप अपनी जो भी आपका स्टेट है वहाँ के फार्मेसी काउंसिल में जाते हैं, अपने आप को रजिस्टर्ड करते हैं एज अ PHARMACIST। उसी तरह से USA में जब ये फोर्थ स्टेप आप कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आप यहाँ की अथॉरिटीज़ के पास जाके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं एज अ PHARMACIST और यहाँ की जितनी भी फार्मेसी प्रैक्टिस होती है वहाँ पर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए। तो ये टोटल फोर स्टेप्स की में जितनी भी हम वेबसाइट्स आपसे डिस्कस करेंगे या जितनी भी चीज़ें हम आपसे शेयर करेंगे उन सभी के लिंक्स बच्चों हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, ताकि वहाँ पर जाके वीडियो खत्म होने के बाद वहाँ पर जाके आप सारे ही चीज़ों को अच्छे से देख पाएँ। तो आई होप बेनिफिट होगा आपको इस वीडियो से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने इस पूरे ही वीडियो को। तो देखिए फोर स्टेप्स की अगर हम बात करें, स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे तो Step वन आपका होता है FPGEC Certification आपको लेना होता है। FPGEC का फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो ये होती है foreign pharmacy graduate equivalence committee certificate. अब ये जितनी भी सारी चीज़ें हैं बच्चों, यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पे देखेंगे सब कुछ आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। जितनी भी एग्जामिनेशन या जितनी भी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वो सब कुछ आपको रिटर्न फॉर्म में दिख जाएगा, तो वहाँ से कुछ भी आपको सोचने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। Step टू होती है देखिए 1500 आवर्स की, यानी 1500 घंटे की Internship, जो कि आपको करनी होती है उस पर्टिकुलर स्टेट से जहां पर आप as a Registered Pharmacist practice करना चाहते हैं, अपने आप को रजिस्टर करना चाहते हैं एज अ PHARMACIST। फिर ट्रेनिंग के बाद, Internship के बाद आपका होता है NAPLEX Examination, जिसके बारे में बहुत सारे बच्चों ने सुना होगा। NAPLEX की फुल फॉर्म क्या होती है बच्चों? North American pharmacy licensure examination. और ये NAPLEX Examination जब आपने क्लियर कर लिया उसके बाद होता है आपका Step फोर, यानी अपेयर फॉर MPJE या CPJE Examination। ये MPJE या CPJE क्या होता है बच्चों? उस पर्टिकुलर स्टेट का जूरिस्प्रूडेंस एग्जामिनेशन आपको क्लियर करना होता है। जूरिस्प्रूडेंस एग्जामिनेशन क्लियर करने का मतलब क्या है कि उस स्टेट के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके बारे में आपको नॉलेज हो, उनके बारे में आपको पता हो, ताकि जब आप अपनी फार्मेसी प्रैक्टिस करें तो उन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग आप सब कुछ प्रैक्टिस कर पाएँ। तो आपको ये एग्जामिनेशन भी क्लियर करना होता है क्योंकि आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, आप USA के सिटीजन नहीं है। तो इसके ये सारे ही स्टेप्स को जब आप क्लियर कर लेते हैं उसके बाद आप वहाँ की जो अथॉरिटी है, जो वहाँ पर जिनके थ्रू लाइसेंस अप्लाई किया जाता है, तो वहाँ की अथॉरिटीज़ में जाके आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं एज अ PHARMACIST। तो देखिए ये चार स्टेप्स वो हमने आपसे डिस्कस किए बहुत ही ब्रीफली। अब हम आप, आपको अच्छे से बताते हैं कि इन चारों ही स्टेप्स में आपको किस तरह से क्या-क्या करना है। कि बात करेंगे हम Step 1 की। Step 1 पे भी जाने से पहले जान लेते हैं बच्चों कि कौन-कौन बच्चे हैं जो कि एलिजिबल है यहाँ USA में Registered Pharmacist बनने के लिए, क्या आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो देखिए जो बच्चे USA से अपना PHARMACIST का कोर्स करते हैं तो यहाँ पर PHARMACIST का टोटल 5 साल का कोर्स होता है। 5 साल में आपकी डिग्री दी जाती है PHARMACIST की। तो यहाँ पर सिंपल सा इनका कंसेप्ट है कि अगर ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को बुला रहे हैं, चाहे आप इंडिया से हैं चाहे आप किसी भी अदर कंट्री से हैं, तो अगर आप इनको इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को यहाँ बुला रहे हैं तो उन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स ने अपनी जो कंट्री है उसमें कोई ऐसा कोर्स किया होना चाहिए जिसका टोटल कम से कम 5 साल का ड्यूरेशन होना चाहिए। अब अगर हम बात करें देखिए फार्म डी की, तो फार्म डी टोटल होता है 6 साल का। तो फार्म डी वाले कैंडिडेट जो हैं वो आसानी से अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर आ सकते हैं, Registered Pharmacist बन सकते हैं पूरी ही प्रोसेस को फॉलो करने के बाद। बट अगर आपने बैचलर्स किया हुआ है, बी फार्मा किया है, तो बी फार्मा आपका टोटल 4 साल का कोर्स हो गया। बट आपको क्या करना है, देखिए आपका टोटल मिनिमम 5 साल आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो होनी चाहिए। जो आपका ग्रेजुएशन की अगर हम बात करें तो अगर आपने बैचलर्स किया हुआ है और उसके बाद आप मास्टर्स करते हैं, एम फार्मा करते हैं, तो टोटल आपका 6 ईयर का ये कोर्स हो गया, बी फार्मा प्लस एम फार्मा मिला के। और एम फार्मा करने के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं इस अपने आप को Registered Pharmacist बनने के लिए। जितनी भी प्रोसेस है उनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बच्चों बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चंस थे कि हमने बी फार्मा किया है तो हम एलिजिबल नहीं होंगे। आप एलिजिबल हो सकते हैं अगर आप हायर क्वालिफिकेशन करके टोटल मिनिमम 5 साल का अगर आपके पास, अ, क्वालिफिकेशन है तो आप एलिजिबल हो सकते हैं इस पर्टिकुलर Registered Pharmacist बनने के लिए किसी भी इंटरनेशनल कंट्री में। तो देखिए USA में ये, ये रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट मांगते हैं आपसे कि आपके पास फार्म डी होना चाहिए या टोटल 5 साल का आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए। बाकी अगर हम अदर कंट्रीज की बात करें, जैसे कनाडा का बा-, कनाडा की बात करें या किसी भी और अदर कंट्री की बात करें, तो हर कंट्री में फार्म डी नहीं मानते हैं, बैचलर्स को भी अलाउ करते हैं। वो हम अपनी और वीडियोस में देखेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ और सिर्फ USA में आप Registered Pharmacist कैसे बन सकते हैं तो उसको हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए आपने देख लिया कि आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, तो आपको क्या करना है, अब आपको जाके रजिस्टर करना है अपने आप को NABP पोर्टल पे। NABP की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो ये होती है national association of board of pharmacy. यहाँ पर आपको बच्चों अपने आप को जाकर रजिस्टर करना है। जब आप रजिस्टर करेंगे तो आपकी एक ई प्रोफाइल यानी इलेक्ट्रॉनिक प्रोफाइल जनरेट हो जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक आईडी जनरेट हो जाएगी। और बहुत ही ध्यान से आपको अपने आप को रजिस्टर करना है क्योंकि NABP पे आपको बार-बार आना होगा। देखें अभी हम देखेंगे पूरी ही प्रोसेस के दौरान काफ़ी बार आपको इस पोर्टल पे आना होगा, अपनी प्रोफाइल पे आना होगा। तो प्रोफाइल बहुत ही ध्यान से आप जनरेट करेंगे अपनी। अपनी इलेक्ट्रॉनिक प्रोफाइल जनरेट करने के बाद NABP पे आपको क्या करना है, अपने जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं, उनको इवेल्युएट करवाना है। इवेल्युएट मतलब आपको, इवेल्युएशन से क्या होता है कि यहाँ के जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके कंपैरिजन में आपकी जो आपकी पर्टिकुलर कंट्री में जो आपने पढ़ा है वो यहाँ की क्वालिफिकेशन को मैच कर पाएगी या नहीं, तो ये किया जाता है इवेल्युएशन में। NABP जिसकी हमने बात करी वो अलाउ करते हैं सिर्फ और सिर्फ किसको, ECE यानी एजुकेशनल क्रेडेंशियल इवैल्यूएटर्स को वो अलाउ करते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स को इवैल्यूएट करने के लिए। बाकी अलग-अलग पोर्टल्स हैं बट ये सिर्फ ECE को ही अलाउ करते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स को इवैल्यूएट करने के लिए। तो यहाँ पर आपको जाना है एजुकेशनल क्रेडेंशियल इवैल्यूएटर्स पे और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं इस इवैल्यूएशन के दौरान, तो उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले देखिए जितने भी आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के सर्टिफिकेट हैं, आपने बैचलर्स किया है, आपने मास्टर्स किया है, आपने फार्म डी किया है, तो जितनी भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो आपको सबमिट करनी है जाके ECE पे। फिर देखिए ट्रांसलेशनल सर्टिफिकेट, अगर मान लीजिए आपने, मान लीजिए गुजरात से आपने अपना फार्मेसी किया है, अपना डिप्लोमा, अपना डिग्री या अपना मास्टर्स किया है, और वहाँ की पर्टिकुलर जो आपकी पर्टिकुलर स्टेट है वहाँ की लैंग्वेज में आपकी ये डिग्री है या यहाँ जो आपका फार्म डी का सर्टिफिकेट है वो वहाँ की गुजराती लैंग्वेज में है, तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा। तो उसको आपको ट्रांसक्राइब कराना होगा, इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट करना होगा और वो भी आपको सबमिट करना होगा अपने इस इवैल्यूएशन प्रोसेस के दौरान। थर्ड की अगर हम बात करें तो पे इवैल्यूएशन फीस, जो इवैल्यूएशन फीस आपकी जितनी भी फीस होगी जिस समय आप ये वीडियो देख रहे हैं तो उस समय की कितनी फीस है वो आप जाके देख लेंगे, उनकी वेबसाइट पे सब कुछ मेंशन होता है। ये तीनों चीज़ें जो हैं आपको सबमिट कर देनी है जाके अपने कहाँ पर, ECE पे, जो हमने अभी बात की, जो जिसको अलाउ करता है NABP आपके सारे ही डॉक्यूमेंट्स को इवैल्यूएट करने के लिए। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक इन्फॉर्मेशन, यहाँ जितनी भी हमने बात की आपके सारे डॉक्यूमेंट्स की, आपके जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं उनकी हमने बात की, आपकी पे स्लिप की बात की हमने, और हमने बात की जो आपका ट्रांसक्रिप्शनल लैंग्वेज में जो आपने कन्वर्ट करवाया सर्टिफिकेट, ये सब खुद जाके आपको ECE की वेबसाइट पे सबमिट नहीं करना है। ये कौन सबमिट करेगा, आपका कॉलेज या जिस इंस्टीट्यूट से आपने अपना ये डिग्री किया है या फार्म डी किया है, तो वो आपका कॉलेज या इंस्टीट्यूट सेंड करेगा प्रॉपरली सील्ड फॉर्म में ये सारी ही चीज़ें किसको, ECE को।
जब उन्होंने सेंड कर दी ये सारी ही इंफॉर्मेशन ECE को, तो अब थोड़े दिन के बाद जब आपका सब कुछ इवेल्युएट हो जाएगा तो ये ECE क्या कर देंगे, आपको ECE report send कर देंगे, यानी आपके जितने भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ये सारे इवेल्युएट हो चुके हैं, उनकी एक प्रॉपर रिपोर्ट आपको सबमिट करी जाएगी ECE के द्वारा। सो देखिए, अब हमने बात की कि हमारी ECE report आ गई है, डॉक्यूमेंट्स हमारे इवेल्युएट हो चुके हैं। नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है बच्चों, देखिए काफ़ी लंबी प्रोसेस होती है। अगर आपको USA में Registered Pharmacist बनना है तो पेशेंस के साथ इस video को आपको देखना होगा, सारे स्टेप्स आपको ध्यान से सुनने होंगे। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको क्लियर करना है टॉफेल एग्जामिनेशन। टॉफेल एग्जामिनेशन की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो test for English as foreign language इसकी फुल फॉर्म होती है। इसमें चेक किया जाता है कि आपको इंग्लिश में कितनी कमांड है, आप इंग्लिश अच्छे से बोल पाते हैं कि नहीं, अच्छे से समझ पाते हैं कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए फोर बेसिक मॉड्यूल्स में इस टॉफेल टेस्ट को क्लासीफाई किया जाता है। सबसे पहले होता है देखिए फोर मॉड्यूल्स में reading, listening, writing and speaking, जहां पर आउट ऑफ थर्टी मार्क्स आपको दिए जाते हैं। आउट ऑफ थर्टी में से आपको ट्वेंटी टू लाने होते हैं रीडिंग में। लिसनिंग की बात करें तो ट्वेंटी वन लाने होते हैं आउट ऑफ थर्टी लिसनिंग में। राइटिंग में ट्वेंटी फोर आउट ऑफ थर्टी लाने होते हैं। स्पीकिंग में twenty six out of thirty marks आपको लाने होते हैं अगर आपको एग्जामिनेशन को क्लियर करना है, टॉफेल एग्जामिनेशन को क्लियर करना है। अब देखिए आप टॉफेल एग्जामिनेशन में भी अपेयर हो गए, आपने क्लियर कर लिया है अपना टॉफेल एग्जामिनेशन। इसके बाद आपको क्या करना है, अपना जो टॉफेल का एक स्कोर कार्ड है ये आपको सबमिट करना है किसको, अथॉरिटी को। अथॉरिटी में कहाँ की, देखिए किस अथॉरिटी की बात कर रहे हैं, NABP portal की हम बात कर रहे हैं, वहां पर आपको सबमिट करना है। फाइनल एग्जामिनेशन की जिसको, जिसकी हमने Step 1 में बात की थी, FPGEE Exam, जो कि foreign pharmacy graduate equivalence examination की अब फाइनली बारी आती है, जिसके लिए देखिए आपको इस एग्जामिनेशन के लिए जो NABP portal जिसकी हमने बात की उस पर कुछ चीज़ें सबमिट करनी होंगी। उसके बाद आप अपेयर हो सकते हैं इस FPGEE Examination में, जिसके बाद आपको FPGEE certificate मिलेगा। क्या क्या आपको सबमिट करना होगा NABP के पोर्टल पे, तो अपना ECE report जो आपकी, आपकी इवैल्यूएशन के बाद आपकी रिपोर्ट आई थी वो आपको सबमिट करनी होगी। सेकंड, अपना जो टॉफेल का आपका स्कोर कार्ड है जो, जो आपने एग्जामिनेशन क्लियर किया इंग्लिश लैंग्वेज का, वो, वो आपको सबमिट करना होगा। थर्ड, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है कि आप ये एग्जाम जो भी एग्जामिनेशन आप देते हैं उसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके आप फिल करते हैं, तो उसी तरह का एप्लीकेशन फॉर्म आपको सबमिट करना होगा। फोर्थ, आपकी फोटो आईडी, जो भी आपका आइडेंटिटी कार्ड है फोटो आईडी वो आपको सबमिट करनी होगी। फिफ्थ, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा बच्चों, जो आपका स्टेट फार्मेसी लाइसेंस है वो आपको सबमिट करना होगा। और देखिए क्या है, आपका स्टेट का गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट आपको सबमिट करना होगा। गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट की जहां तक बच्चों हम बात करें, ये क्या होता है, जब आप फार्मेसी काउंसिल में अपनी जाएंगे, जिस भी स्टेट में आप रजिस्टर्ड हैं एज अ PHARMACIST, जब आप उनके पास जाएंगे और, और आप बोलेंगे कि अब मुझे इंडिया में काम नहीं करना है, अब मैं यूनाइटेड स्टेट्स में जाके काम करना चाहता हूँ एज अ PHARMACIST, तो वो आपकी जो स्टेट फार्मेसी काउंसिल है वो आपको देगी गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट कि अब ये जो कैंडिडेट है अब ये इंडिया में काम नहीं करेंगे, अब ये इंडिया के बाहर काम करेंगे। उस सर्टिफिकेट को, गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट को आपको सबमिट करना है जाके NABP portal पे। ये सब चीज़ें जब आप सबमिट कर देंगे NABP portal पे तो उसके बाद अथॉरिटीज़ आपको नोटिफाई करेंगी NABP portal पे कि आप अपने एग्जामिनेशन यानी जो आपका FPGEE examination है अब आप उसमें अपेयर हो सकते हैं, अब आप उसमें जाके अपना एग्जामिनेशन दे सकते हैं। फिर बच्चों देखिए, अगर हम बात करें इस FPGEE examination की तो टोटल 200 मार्क्स का ये पूरा ही आपका एग्जामिनेशन होता है। 200 क्वेश्चंस का आपका एग्जामिनेशन होता है, जहां पर 4 बेसिक डोमेन्स में से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इंटरनेट पे ऑनलाइन जाके आप चेक कर सकते हैं कि किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें। अगर हम बेसिक डोमेन्स की बात करें तो बायोमेडिकल के क्वेश्चंस आपके होते हैं, social, behavioural and administrative domain से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फार्मास्यूटिकल डोमेन से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो और ये जो क्लिनिकल डोमेन होते हैं इनमें से आपके ये चार बेसिक डोमेन्स में से आपके 200 क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगर आवर्स की बात करें, ड्यूरेशन की बात करें तो टोटल 5.5 आवर्स यानी साढ़े पाँच घंटे का आपका ये एग्जामिनेशन होता है, जहां 4 घंटे का अगर हम बात करें तो 4.5 आवर्स का आपका ये जो फुल एग्जामिनेशन होता है उसके लिए आपको दिए जाते हैं। और टोटल 1 आवर यानी 1 घंटा आपको दिया जाता है जो आपकी रेस्ट ऑफ द फॉर्मेलिटीज होती है, यानी अगर आपको साइन करना है, अगर आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ना है तो उन सब चीज़ों के लिए आपको 1 घंटा दिया जाता है। तो टोटल साढ़े पाँच घंटे का आपका ये एग्जामिनेशन होता है। अगर आप क्लियर कर लेते हैं इस FPGEE examination को तो उसके बाद NABP जो है आपको देती है क्या, FPGEC certificate. और इसके बाद माना जाता है कि आपकी डिग्री अब USA ने में जिस बच्चों ने पढ़ाई की है तो उसकी डिग्री के इक्विवेलेंट हो गई है अगर आपने इंटरनेशनल डिग्री, अ, ऑब्टेन की है किसी भी कंट्री से। तो ये पूरी ही प्रोसेस थी बच्चों सिर्फ और सिर्फ Step 1 की अगर हम अभी हमने बात की। अब हम Step 2 पे चलते हैं। नाउ देखिए, अब हम बात करेंगे Step 2 की, यानी Internship, 1500 आवर्स की Internship. अब देखिए, ये जो 1500 आवर्स की Internship है ये एसेंशियल यानी च-, ज़रूरी होती है अगर आपको NAPLEX Examination में अपेयर होना है। NAPLEX Examination में इस ट्रेनिंग के बाद ही आप उस एग्जामिनेशन को अपेयर कर सकते हैं और फिर क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, इस ट्रेनिंग के लिए जो आपकी 1500 आवर की ट्रेनिंग है उसके लिए आपको वर्क वीज़ा चाहिए होगा। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट वीज़ा आपका नहीं चलेगा क्योंकि आप पढ़ने नहीं आ रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप काम करने आ रहे हैं। तो वर्किंग वीज़ा कैटेगरी में आपको वीज़ा अप्लाई करना होगा। वीज़ा कैसे अप्लाई करेंगे तो आप यूएसए।
की पूरी ही वेबसाइट है, वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं कि किस तरह से अलग-अलग डिफरेंट कैटेगरीज के लिए किस तरह से वीज़ाज होते हैं और कहाँ से आप एज अ वर्क वीज़ा के लिए अप्लाई करेंगे। अब देखिए, जिस भी स्टेट में आपको अपनी ट्रेनिंग करनी है तो वहाँ के लिए आपको वहाँ के टेम्पोररी लाइसेंस यानी इंटरिम लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होगा, क्योंकि वहाँ पर जाके देखिए आप ट्रेनिंग करेंगे, ट्रेनिंग एक तरह का काम ही हो गया है, आपको कुछ काम ही करना है वहाँ जाके, तो ऐसा कोई भी काम आप बिना किसी लाइसेंस के नहीं कर सकते हैं, तो इसीलिए अप्लाई किया जाता है इंटरिम लाइसेंस। और उसके बाद आप वहाँ पर जाएंगे, अपनी, अ, अपना जो आपका FPGEC Certificate है, certificate है उसके बेस पे आप टोटल 1500 यानी 1500 घंटे की आपको ट्रेनिंग करनी है उस पर्टिकुलर स्टेट में जाके जहां पर आप अपने आप को रजिस्टर करना चाहते हैं एज अ PHARMACIST। मान लीजिए आप कैलिफोर्निया में आना चाहते हैं, कैलिफोर्निया में PHARMACIST बनना चाहते हैं, तो कैलिफोर्निया के लिए ही आप अप्लाई करेंगे इस इंटरिम लाइसेंस के लिए, और वर्किंग वीज़ा में आप कैलिफोर्निया ही जाएंगे, वहाँ पर जाके ही अपनी ये पूरी ही ट्रेनिंग प्रोसेस करेंगे और अपना ये Step 2 जो है वो क्लियर करेंगे। Step 2 पे अपनी 1500 आवर की ट्रेनिंग आप कंप्लीट करेंगे उस पर्टिकुलर स्टेट से। और देखिए बात करेंगे हम Step 3 यानी NAPLEX Examination की। बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये एग्जामिनेशन अगर आपको Registered Pharmacist बनना है यूनाइटेड स्टेट्स में। NAPLEX Examination में देखिए टोटल 225 क्वेश्चंस होते हैं जिनको आपको करने के लिए टोटल ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो 6 घंटे का आपको टाइम दिया जाता है, छः, अ, सिक्स आवर्स का आपका एग्जामिनेशन होता है। जहां पर क्वेश्चंस की अगर हम आपसे बात करें बच्चों तो clinical based questions and case study based questions आपसे पूछे जाते हैं। तो जिन बच्चों ने फार्म डी किया होता है तो उनके इस कोर्स के दौरान उनको काफ़ी ज़्यादा सिखाया जाता है केस स्टडी के बारे में, तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है उन फार्म डी किए हुए बच्चों को इस तरह के जो एग्जामिनेशन होते हैं NAPLEX जैसे एग्जामिनेशन, उनको क्लियर करने में उनको काफ़ी बेनिफिट होता है। अब देखिए इस एग्जामिनेशन के लिए मैक्सिमम आपको 5 अटेम्प्ट्स दिए जाते हैं, 5 बार आपको मौका मिलता है ये NAPLEX Examination को क्लियर करने का, और आपको ये एग्जामिनेशन क्लियर करना ही होता है और उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप यानी Step 4 पे बढ़ सकते हैं। अब देखिए ये जो NAPLEX Examination है जब आपने क्लियर कर लिया, इस एग्जामिनेशन की अगर हम एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हंड्रेड डॉलर तक इसकी एप्लीकेशन फ़ीस होती है, और एग्जामिनेशन में बैठने के लिए जो आपको फ़ीस देनी होती है तो फोर सेवेंटी फाइव डॉलर तक ये आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस होती है। तो काफ़ी अच्छा खासा आपका एक्सपेंड होता है जो भी आपकी मनी होती है इन तरह के एग्जामिनेशन पे भी। फिर देखिए अब जब आपने ये एग्जामिनेशन क्लियर कर लिया तो उसके बाद आपको 80 टू 90 डेज़ का टाइम दिया जाता है। किस लिए कि आपको ये जो अपना NAPLEX का स्कोर है ये सिर्फ और सिर्फ उस स्टेट में की अथॉरिटीज़ को सेंड करवाना है जहां से आप अपने आप को एज अ PHARMACIST रजिस्टर कराना चाहते हैं। यानी मान, मान लीजिए आप यहाँ इंडिया से कैलिफोर्निया के लिए गए हैं अपने इंटरिम लाइसेंस के लिए, कैलिफोर्निया में अप्लाई किया है, तो आप NABP portal पे मेंशन करेंगे कि सिर्फ कैलिफोर्निया की अथॉरिटीज़ को ही आपका NAPLEX का स्कोर भेजें, या जो मल्टीपल स्टेट्स हैं USA में, मल्टीपल स्टेट्स यानी जैसे California, New York, San Francisco, तो इन इन अलग अलग स्टेट्स में भी आपका ये जो NAPLEX का स्कोर है ये भेजें, ये आपको मेंशन करना होगा। देखिए अगर आप पर्टिकुलर एक ही स्टेट पे स्टिक रहते हैं तो काफ़ी बार क्या होता है आपको जॉब लगने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है उस पर्टिकुलर स्टेट में। बट अगर आप मल्टीपल स्टेट्स के लिए अप्लाई करते हैं तो मान लीजिए आपकी कैलिफोर्निया में जॉब नहीं लगी, आपको पसंद नहीं आया वहाँ जॉब करना, तो आप किसी दूसरे स्टेट में जाके भी आप एज अ PHARMACIST काम कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा होता है आपको अगर आप मल्टीपल स्टेट्स के लिए अपेयर होते हैं। तो ये देखिए Step 3 हमारा कंप्लीट हुआ, जहां पर आपने NAPLEX Examination को आपने क्लियर किया। देखिए आएंगे हम Step 4 पे। तो Step 4 पे जैसे कि हमने पहले video के स्टार्टिंग में बताया था कि उस पर्टिकुलर स्टेट्स के रूल्स एंड रेगुलेशन आपको पता हो, ये बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इसीलिए आपसे इस तरह के एग्जामिनेशन को क्लियर करवाया जाता है जिसमें है MPJE यानी multi state pharmacy jurisprudence examination या CPJE यानी कैलिफोर्निया फार्मेसी ज्यूरिस्प्रूडेंस एग्जामिनेशन। ये दो तरह के एग्जामिनेशन होते हैं बच्चों, जिसमें आपको अगर आप चाहें तो इनमें से एक में भी अपेयर हो सकते हैं या दोनों में भी अपेयर हो सकते हैं। ये जो बच्चों MPJE Examination है इसमें टोटल 120 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, जो हमने मल्टी स्टेट की बात की थी, जो कि बेनिफिशियल होता है अगर आपको पर्टिकुलर स्टेट में, जैसे कि हमने बताया अगर आपको जॉब नहीं लगी या जॉब करना पसंद नहीं आ रहा है तो आप दूसरे स्टेट में भी जा सकते हैं अगर आप MPJE Examination को अटेम्प्ट करते हैं, जिसमें 120 क्वेश्चंस होते हैं। ड्यूरेशन की बात करें तो 2.5 आवर्स का आपका ये पूरा ही एग्जामिनेशन होता है। और कितने अटेम्प्ट दिए जाते हैं आपको, तो मैक्सिमम 5 अटेम्प्ट दिए जाते हैं और उसमें आपको क्लियर करना होता है एग्जामिनेशन। फिर हम बात करें अगर CPJE यानी कैलिफोर्निया फार्मेसी ज्यूरिस्प्रूडेंस एग्जामिनेशन की, तो टोटल 90 क्वेश्चंस होते हैं इस CPJE Examination में। बट इसको क्लियर करने के बाद सिर्फ और सिर्फ आप PHARMACIST, एज अ PHARMACIST सिर्फ और सिर्फ कैलिफोर्निया में ही काम कर सकते हैं, कैलिफोर्निया के बाहर नहीं जा सकते। अगर आप इस एग्जामिनेशन को अपेयर करते हैं तो ज़्यादातर कैंडिडेट प्रेफर करते हैं MPJE Examination को अपेयर करना। देखिए लास्ट में आपने सब कुछ क्लियर कर लिया, आपने अपना Step 1 देखा, आपने किस तरह से आपने रजिस्टर किया अपने आप को, Step 2 देखा आपने किस तरह से ट्रेनिंग की इंटरिम लाइसेंस को लेके, Step 3 देखा आपने NAPLEX Examination आपने किस तरह से क्लियर किया, और Step 4 देखा जो भी जो भी स्टेट के एग्जामिनेशन थे, स्टेट लॉज के एग्जामिनेशन थे, वो आपने क्लियर किया। अब आपने सारे स्टेप्स अपने क्लियर कर लिए हैं। अब वहाँ की जो स्टेट की अथॉरिटी है वहाँ पर आप उनको रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपको उस स्टेट का लाइसेंस इशू कर दें ताकि आप अपने आगे की फार्मेसी प्रैक्टिस कर सकें और आप एज अ Registered Pharmacist काम कर सकते हैं यूनाइटेड स्टेट के किसी भी स्टेट में जहाँ पर भी आप करना चाहते हैं। बच्चों देखिए काफ़ी लंबी प्रोसेस है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव प्रोसेस है। अगर हम बात करें बहुत ज़्यादा फॉर्म्स की फ़ीस की अगर आप बात करें तो फॉर्म्स की फ़ीस बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें जॉब आपकी लग जाती है, क्योंकि देखिए यहाँ के बच्चे भी होते हैं, कंपटीशन यहाँ पर भी बहुत होता है, तो बहुत ज़्यादा गारंटी भी नहीं होती कि आपकी जॉब लग ही जाएगी। तो ये देखिए पूरी ही प्रोसेस थी, क्योंकि हमारे पास रिक्वेस्ट आ रही थी, हमने अपने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि हम एक वीडियो लेके आएंगे इस पर भी, तो ये पूरी ही प्रोसेस हमने आपसे एक्सप्लेन की। बट आप देख रहे हैं काफ़ी लंबी प्रोसेस है, काफ़ी कुछ आपका, अ, टाइम लेता है, आपका बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस आपके लेते हैं। तो सब कुछ देखने के बाद ही अच्छे से आप इन सारी ही प्रोसेस के थ्रू जाएं। अगर सब कुछ आपके अकॉर्डिंग चलता है तो बहुत सारे बच्चे आते भी हैं, Registered Pharmacist बनते हैं USA में। इन सभी प्रोसेस को क्लियर करने के बाद तो आप बन सकते हैं Registered Pharmacist USA में। तो अगर बच्चों कोई भी डाउट, हमने एक एक चीज़ अच्छे से आपको एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश की है, कोई भी अगर डाउट रह गया आपको किसी भी स्टेप में जो हमने आपसे डिस्कस किया तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं। और नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो देखिए हम इसी पे बनाएंगे, इसी टॉपिक पे कि इतना सब कुछ करना की आपको ज़रूरत है या नहीं। आ, USA में एज अ PHARMACIST जब आप अगर मान लीजिए अपॉइंट हो जाते हैं, मान लीजिए कि अगर आप ये सब स्टेप कर लेंगे तो आप अपॉइंट हो ही जाएंगे अगर आपकी अच्छे से जॉब लग गई, तो कितना वर्दी है, कितना ज़रूरी है या कितना आपको फ़ायदा है इस तरह की पूरी प्रोसेस से, तो इस पे भी हम बहुत ही जल्दी एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं मेरे जो कि इन सभी चीज़ों के थ्रू आए हैं और उनके एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर करूंगी। तो I hope कुछ बेनिफिट मिला होगा आपको इस वीडियो से। अम, इसी तरह से हमारे साथ बने रहे बच्चों, बहुत सारे इंटरेक्टिव सेशन हम आपके लिए फ्यूचर में भी लेके आते रहेंगे, बहुत सारे टॉपिक। अगर, अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे बता सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में आपसे।